आई ये बात करते हैं कंप्रेस्ट बायो गैस प्लांट को लेकर आयोजित समिनार की जार्खन में भी अब इंडियन ओयल की ओर से कंप्रेस्ट बायो गैस प्लांट लगाई जाएगी जिसे लेकर तयारी शुरू कर दी गई है शुकर्वार को अधितियपूर में कंप्रेस्ट बायो गैस प्लांट को लेकर समिनार का आयोजिन किया गया जिसमें ग्रीन आटो फैूल एनरजी को बढ़ावा देने की दिशा में इस प्रजेक्ट को विस्तार करने की चरचा की गई इस सेमिनार के माध्यम से बताया गया कि जार्खन में भी वेस्ट कचरा को निश्पादित कर बायो गैस के रूप में प्रयोग किया जा सकता है इसके अलावा उसके वेस्टेज को खाद के रूप में प्रयोग भी किया जा सकता है इस प्लांट के लगने से रोजगार के भी अफसर स्रिजित होंगे देश भर में वर्तमान समय में करीब 5,000 कंप्रेज्ट बायोगैस प्लांट लगाने की योजना है वर्तमान में बिरानवे प्लांट लग चुके हैं 35 प्लांट इस वर्ष और तयार हो जाएंगे वहीं जालखन में भी इसकी संभावना तलाशी जा रही है बताया गया कि जालखन में 20 प्लांट प्रस्तावित है जो उद्यमी इसमें रुची रखना चाहते हैं उसे स्वैम का पूंजी निवेश करना होगा क्योंकि इस पर अभी सरकार की ओर से किसी तरह की सबसेडी नहीं दी जा रही है हलांकि वक्ताओं द्वारा बताया गया कि आने वाले दिनों में इस पर विशेश फोकस किया जाएगा वहीं जानकारी देते हुए वक्ताओं ने ये भी बताया कि 100 टन वालों से 1 टन CBG गयास का निर्मान किया जा सकेगा वहीं गन्ना के 25 टन वेस्टेट से 1 टन CBG गयास बनेगा गयास बनने के उपरांद उसके वेस्टेट से औरगनिक खाद भी तयार किया जा सकेगा जो खेतों में खाद के रूप में प्रयोग में लाया जा सकेगा कायकर में मुख्य रूप से IOC GM उधै कुमार बिहार जार्खन के Executive Director विभाष कुमार एशिया के अध्यक्ष संतोष खेतान अध्यक्ष इंदर कुमार अगरवाल शांतनु गुप्ता विजय कुमार मुखेश कुमार रंजन अनिल कुमार स्रीजीत बासू शांतनु घरजी तनुश्री आचार्य केसरी गैस सर्विशस के प्रॉप्राइटर अश्मिनी कुमार केसरी सहीद जमशेथपूर एवं सराइकला के LPG distributor उद्यमी एवं entrepreneur मौझूद रहे नेचूरल गैस की तरह यूज कर सकते हैं एक सस्टेनेबल ये प्रॉजेक्ट है ये इन्वार्मेंट फ्रेंडली प्रॉजेक्ट है और हमारे सोसल रिफॉर्म्स को भी अड्रिस करती है हमारी आत्व निर्भर जो सपत है उसके बारे में इसको आगे बढ़ाने के बाले में स्कीन है उसी की हम जानकारी दिये और हम इन्वार्म के तरफ से जैसे हर बार कुछ ना कुछ नई बाते को उताते हैं आज एक बिल्कुल नई बात बता कर यहां के जनता के लिए हम इसको तो आगे बढ़ाने के इसकी इनको आज़ा है। देखिए हमारे एक्सपर्ट विजय जी हैं यहां पर वो बताएंगे लिकिन यह अल्रेडी देश में फैल रहा है। और हमारा प्लान है कि अगले दो ते तीन साल में हम करीब करीब पांच हजार प्लांट लागा है। देखिए जैसा कि बाकी देश के बाकी परांतों में आप देख रहे हैं जारखंड में भी इसका बहुत बड़ा पोटेंशियल है क्योंकि यहां पे हमारे पास लैंड बैंक्स हैं। लैंड एविलेबल होना आज के डिट में बड़ा इंपॉर्टेंट है तो वहां से हमारे राव मेटरियल्स वेगर आ सकते हैं। जारखंड में भी बहुत बहुत अच्छा प्रांत है और यहां पे बहुत सारे नए इनिशेटिवा हैं। बहुत ही अच्छा इसका है। यह इंडिस्ट्रियल टाउन है। इसलिए और भी इसका मत्त पुले। इफर की ताज़ा अपडेट के लिए बने रहे हमारे साथ फेस्बुक और यूट्यूब पर साथी हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले।